इद तो पीस का सिंबल है इद अल अधा तो इसलिए मनाई जाती है ताकि लोगों में प्यार बाढ़ सके शांती फैल सके हुमेनिटी के लिए कुछ कर सके गरीबों की मदद कर सके एक दूसरे के साथ प्यार से रह सके लेकिन इस फेस्टिवल को एनिमल सेक्रिफाइस जो होता है क्या एनिमल सेक्रिफाइस करना पीस का सिंबल है क्या एनिमल का सेक्रिफाइस करना वला कैसे शांती ला सकता है आज जरह हम इस पर चर्चा करेंगे देखे सबसे पहली बात जो हमें समझनी है वो ये कि एनिमल जो सेक्रिफाइस था वो बहुत पहले से चला आ रहा था प बात करते हैं, प्रॉफिट मौहमद की मैं आपको इस्टोरी सुनाता हूँ, कि प्रॉफिट मौहमद जी जो थे, वो बहुत ही God Conscious थे, भगवान को लेकर बहुत उनको प्यार था, बहुत प्रेम था, भगवान के लिए वो कुछ भी कर सकते थे, अल्ला की टीचिंग्स को वो हर जगह तक पहुचाना चाते थे, फैलाना चाते थे, लोगों को समझाना चाते थे, तकि हुमेनिटी का भलाओ, लोगों का भलाओ, लोगों में शांती आए, प्रेम बड़े एक दूसरे के साथ रह सके, तो प्रॉफिट मौहमद बहुत बड़े भगवान के, जिस लाइक अरजुन जैसे स्री कृष्ण का बहुत बड़ा भगत था, मीरा भाई जैसे भगवान श्री कृष्ण की बहुत बड़ी भगत थी, ऐसे ही प्रॉफिट मौहमद अल्ला के बहुत बड़े, बहुत प्योर डिवोटी थी, बहुत प्योर भगत थे, तो क्या होता है, अल्ला एक बार Prophet Muhammad से क्याते हैं कि तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो तुम मुझे इतना प्यार करते हो साबित करके दिखाओ परिक्षा लेते हैं एक तरह सांगी तो वो क्या करते हैं वो कहते हैं बगवान मैं आपके लिए Allah मैं आपके लिए Prophet Muhammad क्याते हैं मैं कुछ भी कर सकता हूं कु completely आपको surrender कर चुका हूँ तो अल्ला कहते हैं कि तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो कुछ ऐसा करके दिखाओ जिससे मुझे लगे की भावई तुम मेरे लिए कुछ भी sacrifice कर सकते हो तो आपको पता है Prophet Muhammad अपने बच्चे अपने लड़के जिसका नाम इसमाहिल होता है उस तक को sacrifice करने के लिए अल्ला के सामने रख देते हैं और कहते हैं कि मैं आपके लिए अपने बच्चे को भी sacrifice कर सकता हूँ और Prophet Muhammad तलवार रेते हैं और अपने बच्चे को काटने जा रहे होते हैं इतने में अल्ला रोक देते हैं बगवान क्यों चाहेंगे कि किसी को मारा जाए किसी इनसान को मारा जाए एक ऐसे human क्योंकि इनसान एक human intelligence और उसका जो emotions होता है वो एक different होता है तो उसको मारने का मतलब यह है human को मारने का मतलब यह है कि एक बहुत बड़ा पाप होता है तो अल्ला जो है वो समझ जाते हैं कि मेरा यह जो भक्त है प्रॉफिट मुहमद इससे बहतर मेरा भक्त कोई नहीं है तो अल्ला कहते है कोई बात नहीं यह रीत तो पुरानी है sacrifice की जो रीत है यह तो बहुत पुरानी बहुत पुराने टाइम से चली आ रही है लेकिन अब किसी इनसान की बली नहीं चड़ेगी अब चड़ानी है तो किसी जानबर के चड़ा दो तो इसी लिए प्रॉफिट मुहमद जो है वो किसी एनिमल की sacrifice कर देते हैं तो यहाँ पर बात है sacrifice की यहाँ पर बात है समरपड की यहाँ पर बात है Surrendrance की एक ऐसे भगवान के प्रॉफिट मुहमद कितने surrender थे भगवान को लेकर कितने ज़्यादा conscious थे और भगवान को लेकर उनके इंदर कितना ज़्यादा प्यार था लेकिन बात वहीं पर आ जाती है कि यार भई अगर peace का symbol है तो यह animal का sacrifice भी क्यों करना तो दोस्त इसको थोड़ा सा समझने के लिए सबसे पहले आपको आपके अंदर की जितने भी conditioning है जो आपके अंदर old conditioning हुई हुई है जो आपके अंदर future को लेकर thoughts है आपको सब कुछ एकदम ignore करके यहां present रहना पड़ेगा तभी आप इस चीज़ को समझ पाएंगे वरना जो दुनिया में एक दूसरे के अंदर जो hate फैला हुआ है मैं यह नहीं कहाँआँगा सिर्फ Muslims के खिलाब चाहे Hindu हो चाहे Muslim हो even Christians भी हो Buddhist भी हो सबके मन में जो एक hate फैला हुआ है it's because we label हम label दे देते हैं कि हाँ मैं Hindu हूँ मैं Muslim हूँ मैं Buddha हूँ मैं इसाई हूँ तो दोस्त इसको जरा समझना बहुत जलूरी है मेरी बात जरा ध्यान से सुनना मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ एक बार क्या होता है एक बहुती बड़े एक सेंट होते हैं एक बहुती बड़े आप कह सकते हो जैन बुद्धिस्ट मॉंक होते हैं और बहुती बड़े सन्यासी होते हैं बहुती जाने माने सन्यासी होते हैं वो तीस साल तक मतलब पिछले तीस साल से वो एक केस लड़ रहे होते हैं पिछले तीस साल से वो एक केस लड़ रहे होते हैं वो ये कि जो जो हम दवाईयां बनाते हैं उन दवाईयों का जो एक्सपेरिमेंट्स हैं उन जो दवाईयों की जो experiments हैं वो animals पर ना किये जाएं तो इस चीज के लिए वो 30 साल उनको लड़ते लड़ते हो गए लेकिन अभी तक उनको justice नहीं मिला फिर भी जो testing है वो animals पर हो रहे हैं तो animals को लेकर वो कहते थे कि animals पर cruelty होती है कि अगर हम animals पर अगर test करते है animals पर दवाईयों के test करते तो cruelty होती है इससे animals की जान चले जाती है animals तरबते हैं तो यह मुझे अच्छा नहीं लगता तो ऐसा नहीं करना चीए इसको बंग करना चीए तो यह सारे शीज़े होरी होती है लेकिन एक बार क्या होता है उन्ही जैन बुद्धिस्ट मॉंग को liver cirrhosis हो जाता है अब देखो सादू तो दारू पीते नहीं है तो liver cirrhosis कैसे हो जाता है लेकिन आपको जान कर यह हैरानी होगी कि काफी सारे सादू छुप छुप कर दारू पीते हैं काफी सारे सादू छुप छुप कर नशा करते हैं तो दोस्तों उनका भी यही था कि वो छुप छुप कर एक दो पैक ले लिया करते थे और दुनिया के सामने दिखाते थे कि मैं तो एक बहुत ही प्योर मंक हूँ और मैंने अपनी इंदिरियों को बहुत कर रखा है बहुत ज़्यादा मैं बहुत मैंने सप्रेस कर रखा अपनी इंदिरियों को तो उनको लिवर्स रोसिस होता है जब उनको लिवर्स रोसिस होता है तो डॉक्टर के पाथ जाते हैं डॉक्टर ображ recommend करता है डॉक्टर ships लिखता है डॉक्तफ जब vors लिखता है तो 911 तो अप जानते हो कोई medicine सी है क्या तो डॉक्टर कहता है ऐसी कोई medicine नहीं है जिसका experiment animals पर ना हुआ हो तो वो जो जैन बुद्धिस्ट मंक है वो दवाईयां लेने से मना कर देते हैं और वो अपने आपको छोड़ देते हैं ऐसे ही तडबता हुआ अब वो अपने आपको तडबता हुआ पेट में दर्द हो रहा है परेशानी हो रही है उनकी बोड़ी में रैशेश हा रही है उनको उल्टी हो रही है लिवर स्लोसिस की वैसे ब्लूर्बिन निकल रहा है और बहुत तकलीफ हो रही है बहुत दिक्कत में बहुत पीड़ा में बहुत पेन में है अब बाइलोजिक पर जब कोई चीज जब एक एमेरजेंसी होती है उस टाइम पर एलोपेथिक ट्रीटमेंट बहुत जरूरी होता है अब आपकी लीवर स्रोसिस है आपको कुछ ना कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट तो लेना पड़ेगा तो बहुत तड़कते हैं काफी दिन तक अब उनकी तवी इतनी जयादा खराब हो जाती है बिलकुल सूप के बिलकुल बिलकुल कक्डी हो जाते है वह सूप कर बिलकुल एक दम खतम होने वाले होते हैं तो उनके पास एक young generation का एक young लड़का जिसने जो सभी धर्मों को समान मानता है जिसने किसी से hate नहीं किया किसी से जलन भावना नहीं जो हरे को इंसान देखता है humanity पर विस्वा सकता है वो आता है और वो उनको समझाता है कहता है कि तुम दवाईयां इसलिए नहीं ले रहे हो क्योंकि इन दवाईयों से animal पर cruelty होती है animals तडपते हैं इन दवाईयों से animals पर experiments होते हैं लेकिन what are the cruelty you are doing on yourself लेकिन तुम खुद पर भी तो बहुत बड़ी cruelty कर रहे हो तुम तुम खुद पर भी तो बहुत बड़ा जुलुम कर रहे हो animals पर experiment हुआ ठीक है animals को थोड़ देर के लिए दर्द हुआ और जो animals को थोड़ देर के लिए दर्द हुआ या animals को कुछ कुछ भी दिक्कत हुई थोड़ देर बाद को ठीक हो गया लेकिन तुम यहां महिने महिने से पड़े हो तुमारे पेट में दर्द हो रहा है तुमारे सर में दर्द हो रहा है तुम्हें उल्टी आ रही है तुमारी बॉड़ी में रहे है तुमारी तवित खराब हो रही है तुम इस particular individual को तुम खुद को इतनी cruelty में ढाल रहे हो, इसका कुछ नहीं, तुम खुद को भी तो परिशान कर रहे हो, तुम animals के लड़ रहे हो, तुम animals के लिए परिशान हो, वो बात ठीक है, लेकिन तुम खुद भी तो एक animals की category में आते हो, तुम खुद भी तो एक mammal हो, और तुम खुद पर भी तो कुरियालिटी कर रहे हूं उस क्या उसके लिए कौन लड़ेगा तो दिखोंगे में यह बात समझने वाली बात उस टाइम पर बुद्दिस्ट मॉंक होता है ना बहुत इंटेलिजन्ट होता है बहुत को बड़ा सन्यासी होता है, वो हिल जाता है यह श्योर्ट को सुनके और करता है यार वाल लाइफ वाजर है , मै यह पूरूपाइपektस कर रहा था , मैं किस चीज को कोईश्च कर रहा था , मैं क्या ज़तानी कोशिश कर रहा था देखिए एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि बात करें एक human की और एक animal की बात करें आइडिस्पेक्ट एनिमल्स आइडिस्पेक्ट एमेंस बोथ है फ्रीडम टू लीव लेकिन हम बात करते हैं जैसे कुछ कुछ मुर्गे है मुर्गे वगरा होगी या फिर और पहले जो एनिमल्स हतया है जो काम मेत इटिंग में जो काम आती हैं तो उसमें जो मेत इति फिर है उनिम न वागत जैसे हमलों है हम अगर हमारे is यह की फिर हम जिसको बहुत जानते हैं उसकी डैथ हो जाती है हमें कोई तकलीफ हो जाती है तो humans में emotion जो होते है न एक emotional burst होता है emotional burst और एक अलग तरह की sensation होती है और कई तरह की चीज़े आने स्टार्ट हो जाती है human के अंदर तो असल में humans बहुत ज्यादा तडपता है बहुत क्योंकि उसके अंदर intelligence है logical चीज़े हैं तो वो सोचता है समझता है चीजों को तो उसको जो pain मिलता है comparison to animal comparison to animal को जो pain हुआ है animal को क्या अगर जैसे हमारे एक female dog है उसका जो एक छोटा बच्चा होता हो मर जाता है बस back to normal कोई दिक्कत नहीं कोई परशानी कुछ उनको इतनी कोई वो नहीं होती कि भाई कोई सफरींग हो रही है कोई दिक्कत हो रही है कोई-प्रिशानी हो री है वह बस झान करता हम हुस टाउम पर तानी करते हैं मैं यह नहीं कहा रहाकि इस चीज़ सही है इस चीज और शायद मैं पागल हुझा इस टोकर कर रहा हूँ लेकिन नहीं कुछ जिन्मेदारी होती है कुछ रिसपॉंसिवर्टी होती है कि सॉसाइटी में पीस होना चाहिए शांती होनी चाहिए और सही नॉलिज होनी चाहिए ऍशन जानकरी हो अब वह जो व्यक्ति होते हैं वो जो बुद्धि्ष्ट मंग होते हैं उन को यह बात समय में जाती है और वह जाते हैं जाकर अपना टीटमेंट लेते हैं धवाइए खाते हैं उसके बाद वह रहते तो ओग्द्वी ediyorum इसलिए भी जरूरी होता है कि जब तक हम किसी चीज के बारे में बात नहीं करते हैं तो वो चीज प्रोक्रेस नहीं करती आगे नहीं वड़ती लेकिन अगर हम बात करें कि यह जो एनिमल का जो यह इशू है यह जो एनिमल सेग्रिफाइस का इशू है कि यही एक इशू है इतने ज्यादा इशू है इस दुनिया में जो मतलब हर कोई किसी का रोड पर एक्षडेंट होता है वहां क्रूल्टी न लोग पड़ लिखनी पा रहे हैं कमाई ठीक से नहीं हो पा रही है इतने सारे मसलें लेकिन आपको पता है आपको यूस किया जा रहा है आपको यूस किया जा रहा है आपको आपको मैनिपुलेट किया जा रहा है आपको वो करने के लिए आपको उन चीजों का आपको कमपल एक दूसरे से लड़ाई जगड़ा करते है तो दूसरे धरमका है मैं दूसरे धरमका हूँ कानी कतमका अचल साइड हो खुद तर्क लगाओ खुद बुद्धी लगाओ अपनी और आपको बता है वो जो एनिमल सेक्रिफाइस करने के बाद वो जो गोश होता है ईद में वो जो गोश होता है वो गरीब लोगों को बाटा जाता है उसको फैक नहीं दिया जाता है उसको गरीब लोगों को बाटा जाता है उसको आसपास के लोगों को बाटा जाता है फैमिल अगर इसको concept को समझना देखे सिंपल सी बात है बहुत खतरनाग एक open-minded एक धक्कन यहां से घटना चाहिए तुम कुझी सोचिओ अगर मैं यह बोल रहा हुँ ना बोलने में यह आज-पास हवा में इतने सारे जो yotivan नहीं वह स्रिफ हवा की pressure की वुझा ही मर गए मैं हाथ ऐसे कर रहा हूँ भी हाथ में ही कई सारे जो बैक्टिरिया है लाइफ खतम आपको एक जान एक चीज समझकर बहुत हरानी होगी लाइफ इट्स लाइफ जिसे शेर है अब भाई शेर एक हिरन को खाएगा इसी तरह से अगर बात करें इंसान की तो एक इंसान जो है वो ओम्निवरस है हम साइन्टिफिकली बात कर रहे हैं ओम्निवरस है ओम्निवरस का मतलग जो वेजेटेबल्स भी खा सकता है जिस कंडिशन में जो भी चीजे जिस तरह से उसको मिल रही है अब अब आगर हम बात करें पेड़ पोदो की, तो भाई लोग ये भी तर्ग देते हैं ये सथ effective लिपित्य जो बता रही है जो यह प्लीज इस वीडियो को लोगों तक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब तक शेयर को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब